सब्सक्राइब कीजिए Civil Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर कॉर्पोरेट ट्रेनर कविन कठायत और आप सभी के लिए Civil Guruji. आज हम आए हैं अपने site visit पे अपने Trainee Engineers के साथ, जो हमारा नया बैच स्टार्ट हुआ है फर्स्ट जून से। आज इनकी ट्रेनिंग के आठ दिन पूरे हो चुके हैं, तो आज इनसे जानेंगे हम इन्होंने क्या-क्या सीखा। और रही बात site visit की, तो आज ये इनकी तीसरी site visit है, तो जानेंगे इससे पहले इन्होंने क्लास में क्या-क्या सीखा है और क्या-क्या site visit पे इन्होंने परफॉर्म किया है। तो सबसे पहले अपना नाम बताइए और कहाँ से हैं आप, कितने दिन आपको Civil Guruji में आए हुए हो गया और कहाँ से आपको पता चला Civil Guruji के बारे में, और क्या आप डिफरेंस महसूस कर रहे हैं अपने अंदर Civil Guruji में आने से पहले और Civil Guruji में आने के बाद, बताइए।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मनीष ठाकुर और मैं हूँ Dehradun ब्रांच से। आ, मुझे यहाँ पे ट्रेनिंग करते हुए अभी लगभग एक हफ्ते हो चुके हैं और एक हफ्ते में मैंने काफ़ी कुछ सीखा है, प्रैक्टिकल नॉलेज। अभी तक हमने कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ थ्योरी, थ्योरेटिकल नॉलेज लिया था, अभी हमें प्रैक्टिकल नॉलेज हुआ है और अभी अपन काफ़ी चीज़ों को कैलकुलेट कर पा रहे हैं।
तो ज़रा बताइए centring और shuttering में फ़र्क क्या है,
आ, सर shuttering जो होता है वर्टिकल होता है, उसको हम shuttering कहते हैं, और centring हमारा जो है हॉरिजॉन्टल।
ज़रा अच्छे से समझाइए।
जैसे कि कॉलम, कॉलम में जो हमारी लगेगी वो shuttering लगेगी, और जो हमारे स्लैब में जो लगेगा वो हॉरिजॉन्टल मेंबर है, तो उसमें लगेगी centring.
हाँ हाँ ठीक। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये होते हैं हमारे सपोर्ट देने के लिए मेंबर्स रहते हैं, इनका नाम भी अलग-अलग रहता है। अगर ये सिंगल लगा हो और ऊपर सपोर्ट दे रहा हो तो इसको कहेंगे हम प्रॉप। और ये जो पूरा सिस्टम आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं इसको कहते हैं कपलॉक सिस्टम, और जिसमें कुछ मेंबर्स होते हैं। ये आप नीचे बेस प्लेट देख सकते हैं, यहाँ पर भी जैक रहता है जिसकी सहायता से हम इसकी हाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। और टॉप में आपको एक यू जैक दिखेगा जि-, जिसका काम रहता है हमारे बैटन्स को सपोर्ट करना, और बैटन्स का काम हमारे centring को सपोर्ट करना है। और बाकी जानते हैं आज इन्होंने किया था स्लैब का, स्लैब की कंक्रीटिंग और स्लैब की shuttering भी निकाली थी, और साथ ही साथ इन्होंने स्लैब बीम में shuttering और कंक्रीट निकाली थी। तो जानते हैं कैसे उनका कैलकुलेशन रहा और कैसे उन्होंने इस चीज़ को, इस टास्क को कंप्लीट किया।
स्लैब बीम लेआउट की एक ड्राइंग मिली है, इसमें हम लोग स्लैब बीम आज कैलकुलेट करने वाले हैं। जैसे कि हमारे पास स्लैब बीम में अपन देख सकते हैं यहाँ पे छः, छः स्लैब बीम है, एस बी वन। तो हम लोग उसके अंदर हम लोग बात करेंगे इनर और आउटर बीम की। तो हमारे पास में यहाँ पे अगर छः एस बी वन में चार आउटर स्लैब है और दो इनर स्लैब है। तो हम लोग
तो व्यूअर्स, मैं आप लोगों को पहले बता दूं इनर और आउटर बीम होते क्या हैं। तो सिंपली आप देख सकते हैं यहाँ पर कॉपी में ही आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर हमारे पास बोर्ड तो है नहीं, वरना आपको बोर्ड पे समझा देते। तो सिंपली आप लोग देख सकते हो बीम का कुछ हमारा क्रॉस सेक्शन अगर हम निकालना चाहें तो बीम का क्रॉस सेक्शन बनता है कुछ ऐसा।
इसमें मैंने इनर और आउटर दोनों को कैलकुलेट कर दिया है। जैसे हमारा नॉर्मल साइज़ ले लेते हैं, ये हो गया हमारा ढाई सौ और इसको कर देते हैं हम तीन सौ पचास। तीन सौ पचास जो इसमें हाइट है वो इसकी नहीं है, ये पूरा यहाँ से लेके यहाँ पर तक की स्लैब की हाइट है। तो इनर बीम में हम क्या करते हैं, बीम का साइज़ तो ये है हमारा साढ़े तीन सौ, लेकिन जब हम इनर बीम की बात करते हैं उसमें साढ़े तीन सौ में ही स्लैब की थिकनेस भी इंक्लूड हो जाती है। जैसे हमने अभी स्लैब की थिकनेस 125 ली है, तो यहाँ पर हम बीम की हाइट कितनी लेंगे, साढ़े तीन सौ माइनस वन ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर जो आंसर निकलेगा हमारा 225 mm। अब अभी हमारी बीम की हाइट हो गई है और ये हो गई हमारी इनर। और यहीं पर हम एक आउटर भी बना रखी है मैंने, इधर पर देखेंगे हम तो यहाँ पर एक साइड की है, जो हमारी थिकनेस है वो टोटल थ्री फिफ्टी हो चुकी है। थ्री फिफ्टी क्यों हो गई है? क्योंकि यहाँ पर से हमारी स्लैब आगे को नहीं बढ़ रही है। अगर हम देखते हैं, जैसे हमारी ड्राइंग है, हमारी ड्राइंग में हम देख सकते हैं आउटर हमने इस ड्राइंग में हमने क्यों कहा है, क्योंकि यहाँ पर एस बी वन के आगे हमारा कोई भी स्लैब आगे नहीं गई है, स्लैब को आगे नहीं दिया गया है, इसलिए हम यहाँ पर एस बी वन को as a outer beam consider करते हैं। तो चलिए आगे समझाइए आप।
कंक्रीट निकालने के लिए लेंथ, हमारे पास इसकी लेंथ भी दी हुई है और इसकी डेप्थ भी दी हुई है,
हम्म हम्म
तो इस उससे हम लोग इसकी वॉल्यूम निकाल सकते हैं, कंक्रीट हमारा निकल जाएगा।
हम्म हम्म।
फिर
जैसे किसी एस बी वन के एक आउटर का बताइए कैसे निकाला आपने।
एस बी वन के आउटर के एक shuttering देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे।
हम्म हम्म।
एस बी वन आउटर, यहाँ पर हमारे पास number of S B one outer के चार हैं, जिसकी लेंथ हमारे पास दी है 2.5 मीटर और इसकी विड्थ है 0.35, मतलब 350 एम एम और बाई ढाई सौ एम एम।
हम्म हम्म।
और उसके बाद ये आ गया एक इनर का पार्ट, तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे 350 एम एम में 125 एम एम डिडक्ट करने के बाद हमारे पास बचेगा 225 एम एम, कुछ इस प्रकार से हो गया।
हम्म हम्म। ठीक हो गया।
और फिर हमारे पास इसकी निकल जाएगी वैल्यू ये।
तीनों लेंथ को ऐड करने के बाद अगर हम उसकी लंबाई से गुणा करते हैं तो टोटल हमारी shuttering निकल जाएगी।
हाँ, तीनों लेंथ लंबाई से इसकी क्वांटिटी को गुना करते हैं। हाँ,
ठीक हो गया। shuttering का मोड ऑफ मेजरमेंट बता सकते हैं आप?
shuttering का मोड ऑफ मेजरमेंट होगा सर स्क्वायर मीटर में,
और कंक्रीट का?
क्यूबिक मीटर में।
चलो बड़ बहुत बढ़िया। आप बताइए ज़रा कंक्रीट कैसे निकाला है आपने?
सर कंक्रीट निकालने के लिए जैसे कि हम लोग देख लेते हैं एस बी वन का, हमारे पास फिर से अगेन यहाँ पे दिया हुआ है लेंथ और हमारी ड्राइंग में दी हुई इसकी विड्थ, डेप्थ और हमारे पास क्वांटिटी ड्राइंग से हमको पता चल रही है।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। क्या यहाँ पर भी उसकी डेप्थ हम माइनस करेंगे?
नहीं, उसकी डेप्थ हम माइनस नहीं करेंगे यहाँ पे।
हाँ हाँ।
क्योंकि नहीं, यहाँ पे डेप्थ हम लोग माइनस नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग यहाँ पे कंक्रीट निकाल रहे हैं उसका।
हम्म हम्म।
और हम लोग स्लैब को जब कैलकुलेट करेंगे तो इनर टू इनर हम लोग डिस्टेंस लेकर ये कैलकुलेट करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग को माइनस करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है।
चलो बहुत चलो बहुत बढ़िया। और बता सकते हैं आपका एक्सपीरियंस, आप Civil Guruji में आने से पहले आपको क्या-क्या जानकारी नहीं थी और जैसे कि आज आपके आठ दिन पूरे हो चुके हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? क्या कुछ नया सीखने को मिला आपको, कैसा महसूस कर रहे हैं आप अपने आप में?
हाँ, नया तो कह सकते हैं कि हर दिन ही कुछ नया सीखने को मिल रहा है। और यहाँ आने से पहले मुझे लगती कि मेरी नॉलेज जो थी लगभग ज़ीरो थी, यहाँ आने के बाद ही मैंने सारा कुछ सीखा है, मुझे ऐसा लग रहा है।
हम्म। चलिए अब चलते हैं अपने दूसरे इंजीनियर से, उनसे पूछते हैं उनका एक्सपीरियंस कैसा है और उन्होंने आज कैलकुलेशन कैसे की है पूरी स्लैब के कंक्रीट की और shuttering की। तो आपका नाम क्या है और आप कहाँ से हैं?
अ, सर मेरा नाम मनु प्रताप सिंह है और मैं डिस्ट्रिक्ट बिजनौर से बिलोंग करता हूँ। और अभी मेरे को Civil Guruji में आए हुए लगभग वन वीक हुआ है और काफ़ी कुछ नॉलेज मुझे यहाँ से प्राप्त हुई है। स्लैब बीम स्लैब बीम की हमने पहले shuttering निकाली है, फिर कंक्रीट निकाली है। सर हम बात करें अपने स्लैब की, तो स्लैब के हमने सर नाम रख रखे हैं, जो हमारा है एरिया ए वन, ठीक है, एरिया ए वन और ए टू, वो सॉरी ए वन हमारे पास दो हैं।
हाँ। हम्म।
तो सर हमने इसकी कैलकुलेशन कुछ इस प्रकार की है कि जो एल है, एल में हमने लेंथ ली है, लेंथ है इसकी सर 3.4 point four into two point two point eight और सर हम दो के लिए निकाल रहे हैं तो हमने टू से इसको मल्टीप्लाई किया है।
हम्म।
और हाइट जो दी गई है सर इसकी हाइट जो है वो है ज़ीरो पॉइंट वन टू फाइव और क्वांटिटी है सर दो। सर हम अगर इसकी कैलकुलेशन कर लेते हैं तो हमारी कंक्रीट आ जाती है और हम इसकी अगर थिकनेस हटा दें तो हमारी shuttering आ जाती है।
हम्म। कंक्रीट का मोड ऑफ मेजरमेंट?
सर कंक्रीट का आ, मीटर क्यूब में आता है,
हाँ हाँ, और shuttering का?
स्क्वायर मीटर में आता है।
ये पक्का है, आपको कंफ्यूज नहीं है इसमें?
जी नहीं सर।
चलिए बहुत बढ़िया। और बाकी बताइए आपका एक्सपीरियंस अभी तक कैसा है? आपने पिछली दो site visit कर चुकी हैं, उनमें आपने क्या-क्या सीखा?
सर पिछली दो site visit में हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिला। आ, हमने सेंटर ले और सेंटर लाइन लेआउट सीखा और टाउनशिप लेआउट सीखा, टाउनशिप लेआउट सीखा।
हम्म।
जब हमने पहली विज़िट की थी अपनी तो उसमें हमें टाउनशिप लेआउट सिखाया गया था।
हम्म।
सेकंड विज़िट में हमें सेंटर लाइन लेआउट सिखाया गया था। तो पहले तो एक्सपीरियंस ऐसा नहीं था, यहाँ पर आने के बाद बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ है। यहाँ पे बहुत कुछ सीखने,
आप बता सकते हैं टाउनशिप लेआउट क्यों करते हैं और सेंटर लाइन लेआउट क्यों करते हैं?
ताकि सर हमारा जो एरिया है वो हमें प्रॉपर तरीके से, क्या बोलते हैं उसको,
हम्म। ताकि हम अपने प्लॉट की कटिंग कर लें एक बार में।
कटिंग, हाँ कटिंग प्रॉपर तरीके से उसकी कटिंग वगैरह कर लें।
और centre line layout?
Central line layout sir हमारे जो फुटिंग, फुटिंग के लिए हम उसे करते हैं ताकि फुटिंग का जो हमें एरिया दिया गया है प्रॉपर हम उसी जगह एग्जिट उसी जगह हम कर पाएँ।
क्या आप इसके बाद कोई भी centre line layout zero error के साथ करवा सकते हो?
जी। जी सर।
बिल्कुल विश्वास है?
जी सर। जी।
चलो बहुत बढ़िया। तो हमारे इंजीनियर्स ने आज अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया और साथ ही साथ बताया कि आप लोगों को स्लैब की कंक्रीट और shuttering कैसे निकालते हैं और बताया कि स्लैब बीम की shuttering और कंक्रीट भी कैसे निकालते हैं। अगर आपको अपने करियर में ग्रोथ नहीं मिल पा रही है, कहीं ना कहीं आप स्टक फील कर रहे हो, तो हमारी ट्रेनिंग के साथ आप लोग ज्वाइन कर सक-, हमारी ट्रेनिंग को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, जो आपको बॉटम में नंबर दिख रहा होगा 9111001234, इस पर कॉल लगाइए और हमारी टीम से बात करिए कैसे हम अपना करियर बूस्ट कर सकते हैं, कैसे हम ट्रेनिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मैं मिल जाऊंगा आपको यहीं Dehradun ब्रांच में। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Civil Guruji.